सर की ऑनलाइन एसएसटी की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास एट्थ में जो आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व है, पाठ बारह, जिसका नाम है भारतीय कृषि और प्रमुख फसलें। भारतीय कृषि की जो क्या है, प्रमुख फसलें हैं, आज उसके विषय में हम लोग इस विषय में आज हम लोग चर्चा करेंगे कि भारत की कृषि किस प्रकार की है, भारत में कौन सी फसलें उगाई जाती हैं, किस किस प्रकार की खेती होती है, कैसे की जाती है आदि। तो आइए सबसे पहले देखते हैं, लिखा है कृषि का अर्थ एवं प्रकार। हम सभी अपने आसपास खेतों में बोई गई फसलों को देखते हैं। ये वह पौधे हैं जिन्हें प्राचीन काल से लेकर अब तक मनुष्य ने अपनी उपयोगिता के लिए चुना है। इन फसलों के विविध उपयोग से हमारे शरीर का भरण पोषण होता है। इन्हीं फसलों को सामान्यतः कृषि कहा जाता है। यद्यपि कृषि के व्यापक अर्थ में फसलोत्पादन के साथ साथ पशुपालन को भी सम्मिलित किया जाता है। सामान्यतः पशुपालन के अंतर्गत वे पशु और पक्षी आते हैं जिन्हें मनुष्य अपने विविध उद्देश्यों के लिए पालता है। पारिभाषिक दृष्टि से कृषि का अर्थ केवल फसलें उत्पन्न करना ही नहीं होता, वरन इसमें पशुपालन, बागवानी एवं मत्स्य पालन भी आता है। तो कृषि केवल जो क्या होता है, खेतों में फसल बोना और काटना ही कृषि नहीं है। कृषि के अंतर्गत और भी बहुत सी चीज़ें आते हैं, जैसे पशुपालन करना, मछली पालन करना, रेशम कीट पालन करना, ये सब क्या है, ये सब कृषि के अंतर्गत आते हैं। कृषि की उत्पत्ति कैसे हुई यह स्पष्ट नहीं किया जा सकता। अभी तक इस विषय में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है कि कृषि किस प्रकार से उत्पन्न हुई, किंतु अनुमान है कि प्राचीन काल में मनुष्य वनों से कंदमूल फल आदि एकत्रण एवं वन्य जीवों के शिकार से प्राप्त मांस पर निर्भर था। ऐसा माना जाता है कि जो पुराने ज़माने का मनुष्य था, जिसे आदि मानव कहा जाता है, वो कंदमूल फल आदि एकत्र करता था और जीवों का शिकार करके उनका मांस खाता था। तब उपयोग किए गए फलों के बीज, गुठलियों आदि को अपने निवास स्थान के आसपास फेंक देता होगा, जो कुछ समय बाद पौधे या वृक्ष के रूप में उग उगे होंगे और उनमें भी उसी तरह के फल फूल आदि लगे होंगे जैसे कि उसने खाए थे।
तब मानव ने महसूस किया होगा कि यदि इन पौधों को अपने ही आसपास उगा लिया जाए तो जंगल में इधर उधर इनकी तलाश में नहीं भटकना पड़ेगा। शायद इसी विचार से कृषि की उत्पत्ति हुई होगी। मनुष्य ने सोचा होगा कि इसको हमने खाया है, कंदमूल के फल खाया और उसका जो बीज था उसको क्या फेंक दिया कहीं। कुछ दिन बाद देखता है कि पेड़ जमाता है उसका और उसी प्रकार के फल उस पर भी लगने लगते हैं। तो उसके दिमाग में ऐसा रहा होगा कि चलो हम लोग क्या करते हैं, इतनी दूर घूम घूम कर खाते हैं, तो इससे अच्छा है इनके बीज आसपास ही हम लगा दे कहीं तो हमको दूर तक न भटकना पड़े। लेकिन यह निश्चित है कृषि की उत्पत्ति ने मानव का जीवन स्थायी बना दिया। अब धीरे धीरे मनुष्य दूसरे कई और पौधों को भी उगाने लगा तथा इस प्रकार वर्तमान कृषि व्यवस्था अस्तित्व में आई। प्राचीन काल से लेकर अब तक कृषि करने के तरीकों में बहुत अंतर आया है। प्रारंभ में मानव छोटे औजारों जैसे खुरपी और कुदाल से जमीन की खुदाई करके उसमें बीज बोता था। मात्र वर्षा के जल से ही उसकी सिंचाई होती थी। धीरे धीरे मनुष्य की खेती की जुताई हल बैल के माध्यम से करने लगा और वर्तमान समय में ट्रैक्टर जैसे आधुनिक उपकरणों से कृषि की जुताई की जाती है, जिससे फसलों के उत्पादन में बहुत अंतर आया है। जहां पहले उत्पादन अत्यंत कम था, अब उत्पादन एवं उत्पादकता दोनों बढ़ गई है। अर्थात पहले के ज़माने में क्या था, खुरपी या कुदाल से ज़मीन को क्या करते थे, खोदते थे, उसमें बीज बोते थे। उसके बाद क्या हुआ, बैल आए, ठीक है, तो उनसे जुताई की जाने लगी। लेकिन आज आधुनिकतम ज़माने में हम लोग क्या करते हैं, ट्रैक्टर से जुताई करते हैं। कृषि के प्रकार देखते हैं। कृषि को विभिन्न आधारों पर वर्गीकृत किया जा सकता है। उद्देश्यों के आधार पर कृषि दो प्रकार की होती है। उद्देश्यों के आधार पर कृषि कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। नंबर एक, निर्वाह कृषि। वह कृषि जो केवल अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए की जाती है उसे निर्वाह कृषि कहा जाता है। वह कृषि जो क्या होता है, केवल अपनी स्वयं की जरूरतों को पूरा करने के लिए की जाती है, उसे क्या कहते हैं, निर्वाह कृषि कहते हैं। जैसे भारतीय कृषि, जैसे भारत के लोग क्या करते हैं, अपने जीवन यापन के लिए ही कृषि करते हैं। जैसे गेहूं है ना उत्पादन कर लिया, मक्के का उत्पादन कर लिया, ठीक है, और भी चीज़ों का खाने योग्य जिनको उनका वो उपयोग करता है। तो इस प्रकार से वो क्या करता है, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए। दूसरा नंबर आता है व्यापारिक कृषि, जो व्यापार के लिए की जाती है। वह कृषि जिसका उद्देश्य उत्पाद को बेचकर लाभ कमाना है उसे व्यापारिक कृषि कहा जाता है, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका की कृषि। फसलों के प्रकार देखते हैं। प्राचीन काल से ही भारत एक कृषि प्रधान देश रहा है। यहाँ उपजाऊ मिट्टियाँ पाई जाती हैं और वर्ष भर में कई ऋतुएं आती हैं, जिस कारण अनेक प्रकार की फसलें उत्पन्न की जाती हैं। उपयोग की दृष्टि से यहाँ फसलों को कई वर्गों में बांटा जा सकता है। नंबर एक आता है खाद्यान्न फसलें।
वे फ़सलें जिनका उपयोग इस प्रत्यक्ष रूप में भोजन में करते हैं। खाद्यान्न फ़सलें कौन सी होती हैं? जिनका उपयोग हम भोजन में करते हैं, चावल, गेहूँ, बाजरा, मक्का, है ना, बहुत सी होती है। फिर आती है नगदी फ़सलें। वे फ़सलें जिन्हें बेचकर हम लाभ कमाते हैं, जैसे चाय, गन्ना, कपास, जूट। फिर आती है बागानी फ़सलें। वे फ़सलें जिन्हें बागानों के रूप में उत्पन्न किया जाता है, जैसे चाय, कहवा, आम तथा अमरूद। ये क्या है? बागवानी फ़सलें बागों में होती हैं। फ़सल की बुआई एवं उसकी कटाई के समय के आधार पर भारतीय कृषि फ़सलों को वर्गीकृत किया जाता है। इस आधार पर कृषि फ़सलों के निम्न प्रकार हैं। फसल क्या होता है? उनका बुआई, कटाई, ठीक है, और समय के आधार पर उनका वर्गीकरण कर दिया गया है। सबसे पहले आता है रबी की फ़सलें। रबी की फ़सलें वे फ़सलें जो अक्टूबर नवंबर में क्या होता है, बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं। अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और क्या होता है, मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं, जैसे गेहूँ, सरसों, चना, आलू, मटर। गेहूँ, सरसों, आलू, चना और मटर, ये क्या है, रबी की फ़सलें हैं। इस समय आपके खेतों में कौन सी फ़सल है? रबी की फ़सल है, है ना। जनवरी चल रही है, सभी के खेतों में गेहूँ होगा, है ना, सरसों होगी, आलू होगा, मटर होगी, तो ये सब क्या है, रबी की फ़सलें। फिर आती है खरीफ की फ़सल। वे फ़सलें जो वर्षा ऋतु के प्रारंभ में बोई जाती हैं और शीत ऋतु के प्रारंभ में काटी जाती हैं, ठीक है। जो क्या होती हैं, जून जुलाई वगैरह में बोते हैं, उनको क्या कर देते हैं, सितंबर अक्टूबर तक क्या कर लेते हैं, काट लेते हैं। जैसे धान, मक्का, ज्वार, मूंग, जूट, मूंगफली तथा गन्ना। नंबर तीन आता है जायद की फ़सलें। वे फ़सलें जो मार्च अप्रैल में बोई जाती हैं और मई जून में उनको काट लिया जाता है, जैसे तरबूज, खरबूजा, ककड़ी तथा सब्ज़ियाँ। ये सब क्या है, जायद की फ़सलें। भारत की प्रमुख कृषि फ़सलें चावल की फ़सल, गेहूँ की फ़सल, गन्ने की फ़सल, चाय और कहवा की फ़सल, कपास एवं जूट की फ़सल। चावल की फ़सल। चावल उष्णकटिबंधीय जलवायु की उपज है। विश्व में इसकी कृषि 45 अंश उत्तरी अक्षांश से 30 अंश दक्षिणी अक्षांश के मध्य की जाती है। भारत में इसकी जो खेती है, भारत में जो इसकी क्या है, खेती, भारत भारत में क्या होता है, चावल जो, चावल की जो फ़सल होती है वो क्या है, चावल उष्णकटिबंधीय जलवायु की क्या है, उपज है। विश्व में इसकी कृषि क्या होती है, 45 अंश उत्तरी अक्षांश से 30 अंश दक्षिणी अक्षांश के मध्य की जाती है। भारत में इसकी खेती पश्चिमी एवं मध्य शुष्क भागों को छोड़कर सर्वत्र की जाती है। चावल की कृषि हेतु निम्नलिखित भौगोलिक परिस्थितियाँ आवश्यक हैं। चावल की खेती के लिए आप जानेंगे कि किस प्रकार की भौगोलिक परिस्थितियाँ आवश्यक हैं। तो आइए आवश्यक भौगोलिक दशाएँ देखिए। लिखा हुआ है कि सबसे पहले तापमान। चावल की कृषि के लिए 20 से 27 डिग्री तक का तापमान आवश्यक होता है। ठंडा मौसम, अधिक मेघाच्छन्नता तथा पाला चावल की कृषि हेतु बाधक है। अर्थात बहुत ठंडे मौसम में अधिक बादल छाए रहते हैं तथा अगर पाला गिरता है तो चावल की कृषि में ये नुकसान पहुंचाता है। नंबर दो, वर्षा। चावल जलप्रिय पौधा है। जलप्रिय अर्थात जल में ही उगने वाला। देखते हैं चावल की जब कृषि की जाती है तो क्या करते हैं, खेत को पहले ही पानी से भर देते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, उसको बोते हैं। इसकी कृषि उन्हीं क्षेत्रों में की जाती है जहाँ 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। इसके पौधे को कम से कम 75 दिन तक जल भराव लाभप्रद होता है। थोड़े कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई के द्वारा भी इसकी खेती की जा सकती है। फिर आता है मिट्टी। चावल की कृषि हेतु चिकनी मिट्टी सर्वथा उपयुक्त होती है। चावल की कृषि हेतु चिकनी मिट्टी सर्वथा उपयुक्त होती है क्योंकि इसमें जल धारण की क्षमता होती है तथा साथ ही मिट्टी का उपजाऊ होना भी आवश्यक है। उच्चावच। चावल की कृषि हेतु धरातल का समतल होना परम आवश्यक है। समतल होने पर खेत में जल भराव किया जाता है। पहाड़ी भागों में इसलिए सीढ़ीदार खेत बनाकर इसकी कृषि की जाती है। चावल की कृषि की है तो आवश्यक दशाएँ, तापमान कितना होता है? 20 डिग्री से 27 डिग्री सेंटीग्रेड, वर्षा 100 सेंटीमीटर से अधिक, मिट्टी चिकनी मिट्टी की आवश्यकता होती है, उच्चावच समतल मैदान, जलवायु उच्च कटिबंधीय। भारत में चावल उत्पादक राज्य देखिए कौन कौन से राज्य चावल का उत्पादन करते हैं। तो भारत के अधिकांश भागों में चावल की कृषि की जाती है, किंतु पश्चिम बंगाल, बिहार, असम, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु प्रमुख चावल उत्पादक राज्य हैं। इसके अतिरिक्त छत्तीसगढ़, केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर एवं महाराष्ट्र के तटीय भागों में भी चावल की बृहद कृषि की जाती है। उसके बाद नंबर आता है आपकी गेहूँ की फसल का। किसका नंबर आता है? चावल के बाद आता है नंबर गेहूँ का। तो गेहूँ शीत, गेहूँ किसकी फसल है, किस प्रकार की फसल है? रबी की फसल है कि जायद की फसल है कि खरीफ की फसल है, बताएँ। गेहूँ जो क्या होती है वो रबी की फसल होती है। गेहूँ शीतोष्ण प्रदेश की महत्वपूर्ण उपज है। इसकी कृषि 30 से 60 अंश उत्तरी अक्षांश एवं 20 से 40 अंश दक्षिणी अक्षांशों के मध्य की जाती है। भारत के पश्चिमी, उत्तरी एवं मध्यवर्ती राज्यों में इसकी कृषि व्यापक पैमाने पर की जाती है। गेहूँ की कृषि हेतु निम्नलिखित भौगोलिक दशाएँ आवश्यक होती हैं। गेहूँ की खेती के लिए क्या होता है? निम्नलिखित भौगोलिक दशाएँ आवश्यक होती हैं।
आवश्यक भौगोलिक दशाएँ में क्या है? जैसे लिखा है कि तापमान गेहूँ की कृषि के लिए 10 डिग्री से 21 डिग्री के मध्य का तापमान सर्वोत्तम होता है। गेहूँ बोते समय अपेक्षाकृत कम तापमान तथा पकते समय अधिक तापमान होना अच्छा रहता है। अत्यधिक तुषार एवं मेघाच्छन्नता गेहूँ की कृषि हेतु बाधक तत्व है। अत्यधिक तुषार, तुषार अर्थात जो पाला जिसको अपने यहाँ बोला जाता है, ठीक है, और ज़्यादा बादल, ठीक है, वो गेहूँ की कृषि के लिए क्या है, बाधक तत्व है। गेहूँ की कृषि के लिए 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा क्या होती है, आदर्श होती है। अधिक जल इसके लिए हानिकारक होता है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई द्वारा इसकी कृषि आसानी से की जा सकती है। मिट्टी, गेहूँ की कृषि हेतु दोमट मिट्टी उपयुक्त होती है। इसकी कृषि बलुई दोमट एवं चिकनी दोमट मिट्टी में भी की जा सकती है। उच्चावच, गेहूँ की कृषि हेतु समतल भूभाग आदर्श माना जाता है, क्योंकि इसकी कृषि हेतु कृत्रिम सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। गेहूँ की कृषि हेतु आवश्यक दशाएँ देखिए। सबसे पहले जलवायु शीतोष्ण होनी चाहिए। तापमान 10 डिग्री सेंटीग्रेड के 21 डिग्री सेंटीग्रेड, वर्षा 50 से 75 सेंटीमीटर, मिट्टी दोमट होनी चाहिए और उच्चावच क्या होना चाहिए, समतल मैदान होना चाहिए। भारत में गेहूँ उत्पादक राज्य, चावल के देख चुके हैं हम लोग, अब गेहूँ के आज देखते हैं। भारत में इसके प्रमुख उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश एवं महाराष्ट्र हैं। गेहूँ उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, जबकि पंजाब व हरियाणा द्वितीय या तृतीय स्थान पर आते हैं। अर्थात हमारे यहाँ जो उत्तर प्रदेश है वो गेहूँ उत्पादन में पहला स्थान रखता है। उसके बाद आता है गन्ने की फसल। गन्ने की कृषि उष्णार्ध भागों में की जाती है। यह शक्कर प्राप्ति का प्रधान स्रोत है। भाई गेहूँ से ही आ, गन्ने से ही तो शक्कर बनती है। भारत में इसकी कृषि पिछले पाँच हजार वर्षों से की जाती है। भारत में इसकी खेती उत्तरी एवं दक्षिणी दोनों भागों में की जाती है। गन्ने की कृषि हेतु निम्नलिखित भौगोलिक दशाएँ आवश्यक हैं। नंबर एक, तापमान। गन्ने की कृषि हेतु 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान आदर्श होता है। प्रारंभ में अधिक तापमान तथा नम जलवायु गन्ने के पौधे की उचित वृद्धि में सहायता करती है, किंतु बाद में शुष्क एवं अपेक्षाकृत कम तापमान गन्ने के के रस एवं उसमें शुगर वृद्धि में सहायक होता है। नंबर दो, वर्षा। गन्ने की कृषि हेतु औसत वर्षा 100 से 200 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए, किंतु जिन भागों में कृत्रिम सिंचाई सुविधा उपलब्ध होती है वहां 50 से 100 सेंटीमीटर की वर्षा होने पर भी इसकी कृषि हो जाती है। मिट्टी। गन्ने की कृषि हेतु दोमट मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है।
किंतु चिकनी दोमट मिट्टी में गन्ने की कृषि अधिक अच्छी होती है। उच्चावच गन्ना समतल एवं उपजाऊ भूभाग की उपज है। समतल भाग पर ही कृत्रिम सिंचाई करना आसान होता है तथा अधिक वर्षा वाले जड़ों में ऊबड़ खाबड़ भूभाग होने पर फ़सल के गिरने की संभावना होती है, जिससे गन्ने का उत्पादन क्या होता है, घट जाता है। गन्ने का उत्पादन कैसे घट जाता है? अगर ऊबड़ खाबड़ भूमि होगी तो गन्ने का उत्पादन क्या होता है, घट जाता है। गन्ने की कृषि के हेतु क्या होती है? आवश्यक दशाएँ देख लीजिए। जलवायु उष्णार्ध होती है, तापमान 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 27 डिग्री सेंटीग्रेड, वर्षा 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर, मिट्टी चिकनी दोमट, उच्चावच समतल। भारत में गन्ना उत्पादक राज्य। भारत में गन्ना प्रमुख रूप से उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र तथा कर्नाटक में उत्पन्न किया जाता है। भारत में उत्तर प्रदेश सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य है। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में दो चीज़ें उत्पन्न होती हैं, कौन कौन सी? एक तो गेहूं, उसमें प्रथम स्थान है, और दूसरा गन्ने के उत्पादन में प्रथम स्थान है। उसके बाद आता है चाय और कहवा। चाय और कहवा, जिसको काफ़ी बोलते हैं आप लोग। चाय एवं कहवा को पेय फ़सलें कहा जाता है, क्योंकि इनका प्रयोग पेय बनाने के लिए किया जाता है। चाय एवं कहवा बागानी फ़सलें कही जाती हैं, क्योंकि इनकी कृषि बागानों के रूप में होती है। एक बार में इस पौधे रोप देने पर 20-25 वर्षों तक उनसे उपज प्राप्त होती रहती है। इनकी कृषि उष्णार्ध प्रदेशों में की जाती है। भारत में इनकी कृषि पूर्वोत्तर एवं दक्षिणी राज्यों में की जाती है। चाय एवं कहवा के उत्पादन हेतु निम्नलिखित परिस्थितियाँ आवश्यक हैं। आवश्यक भौगोलिक दशाएँ, तापमान देख लीजिए। चाय की कृषि हेतु औसत रूप से 25 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान आदर्श होता है और कहवा की खेती के लिए 15 सेंटीग्रेड से 25 सेंटीग्रेड तक का तापमान उपयुक्त होता है। चाय की फ़सल के लिए धूपदार मौसम उपयुक्त होता है, जबकि कहवा का पौधा तेज धूप में नहीं सह पाता, अतः उसके बचाव हेतु छायादार वृक्ष लगाए जाते हैं। पाला दोनों की कृषि हेतु हानिकारक होता है। नंबर दो, वर्षा। चाय के लिए 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा आवश्यक होती है, किंतु वर्षा का जल इनकी जड़ों के पास नहीं रुकना चाहिए। कहवा की खेती के लिए 100 से 150 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। मिट्टी। चाय की कृषि के लिए अच्छे जल निकास वाली जलोढ़ मिट्टी की आवश्यकता होती है। वनों की मिट्टी अपने उपजाऊपन के कारण इनकी फ़सलों हेतु आदर्श होती है। नंबर चार आता है उच्चावच। चाय एवं कहना दोनों की फ़सलें पर्वतीय ढालू मिट्टी पर आसानी से उगाई जाती हैं। इनकी कृषि के लिए 1000 से 1800 मीटर के बीच का पहाड़ी ढाल सर्वोत्तम माना जाता है।
अब चाय है तो उपयुक्त दशाएँ देख लीजिए। जलवायु आर्द्र उपोष्ण, तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक, वर्षा लगभग 200 सेंटीमीटर, मिट्टी अच्छे जल निकास वाली जलोढ़ मिट्टी, उच्चावच ढालू पहाड़ी एवं पठारी भाग। भारत में चाय एवं कहवा उत्पादक राज्य। भारत में चाय असम, पश्चिमी बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु तथा केरल के भागों में उत्पन्न की जाती है, जबकि कहवा की कृषि कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु आदि के पहाड़ी एवं पठारी भागों पर की जाती है। कहवा के लिए उपयुक्त दशाएँ देखते हैं। जलवायु कैसी होनी चाहिए? उपोष्ण। तापमान 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 25 डिग्री सेंटीग्रेड, वर्षा 100 से 150 सेंटीमीटर, मिट्टी अच्छे जल निकास वाली जलोढ़, उच्चावच ढालू पहाड़ी एवं पठारी भाषा। कपास एवं जूट को रेशेदार फसलें कहा जाता है, क्योंकि इनके रेशे से वस्त्र, बोरे एवं रस्सियां आदि बनाई जाती हैं। किसकी फसल से? कपास और जूट की फसल क्या होती है? रेशेदार फसल होती है और इनके रेशे से क्या होते हैं? वस्त्र, बोरे, रस्सियां आदि बनाई जाती हैं। ये दोनों ही फसलें उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु में उत्पन्न की जाती हैं। कपास एवं जूट के उत्पादन हेतु निम्नलिखित भौगोलिक परिस्थितियां आवश्यक होती हैं। आवश्यक भौगोलिक दशाएँ देखते हैं। तापमान, कपास एवं जूट की फसल हेतु 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान आवश्यक होता है। कपास की फसल हेतु पाला खतरनाक होता है तथा इसकी कृषि वहीं की जाती है जहां वर्ष में कम से कम 200 दिन पाला रहित होता है। किसकी? कपास की। नंबर दो, वर्षा। कपास हेतु 75 से 100 सेंटीमीटर की वर्षा पर्याप्त होती है। 50 सेंटीमीटर की जो वर्षा है से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई के द्वारा भी कृषि की जा सकती है। जूट की कृषि हेतु 125 से 250 सेंटीमीटर की वर्षा आवश्यक होती है। मिट्टी, कपास की कृषि हेतु काली एवं चीका प्रधान दोमट मिट्टी आदर्श होती है, क्योंकि इसमें नमी धारण करने की क्षमता अधिक होती है। किंतु उपजाऊ जूट की कृषि के लिए क्या होता है? उपजाऊ दोमट मिट्टी सर्वोत्तम होती है, क्योंकि दोनों फसलों की कृषि अधिक उर्वर मिट्टी में होती है। अतएव मिट्टी की उर्वरता का पर्याप्त ध्यान रखना चाहिए। कपास की काली अर्थात चीका और जो जूट है वो आपका किसमें होता है? दोमट मिट्टी में। उच्चावच कपास एवं जूट की फसल हेतु समतल मैदानी भाग उपयुक्त रहता है। कपास की कृषि पठारी धरातल पर की जा सकती है, किंतु पानी का जमाव इसकी कृषि हेतु हानिकारक होता है, जबकि जूट चावल जैसे भूभाग में उगाई जाने वाली फसलें। कपास की फसलें के लिए दशाएँ देखते हैं। जलवायु उष्णार्ध होनी चाहिए, तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 32 डिग्री सेंटीग्रेड, वर्षा 75 से 100 सेंटीमीटर, मिट्टी काली एवं चीका प्रधान दोमट, उच्चावच समतली मैदानी भाग। जूट की फ़सल के लिए उपयुक्त दशाएँ, जलवायु उष्णार्ध, तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 32 डिग्री सेंटीग्रेड, वर्षा 125 से 250 सेंटीमीटर, उच्चावच समतल मैदानी भाग। भारत में कपास की कृषि महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक व हरियाणा में की जाती है, जबकि जूट की कृषि पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, बिहार एवं उड़ीसा में की जाती है। तो ये जो लेसन है आपका ये कंप्लीट हो गया है। सभी बच्चे इसे ध्यानपूर्वक पढ़ें और इसे समझें। आज के लिए बस इतना ही। That's all, thank you.